अस्सलाम वालेकुम friends, welcome back to top smarties drama serial Kaisi Teri Khudgarzi. क्या महक मरने वाली है? महक के मरने के बाद क्या होगा? mukamal kahani आपसे बयान करूंगी। उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है, चैनल पर new हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ ही बेल का नोटिफिकेशन ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो आप आसानी से देख सकें। जैसे कि हमने देखा कि शमशेर पहली तनख्वाह मिलने के बाद बहुत खुश है, महक को शॉपिंग भी करवाता है और बाद में ससुर के पास भी जाएगा, क्योंकि वो जानता है मेहनत से कमाना कितना मुश्किल है। और महक का बाप तो हमेशा मेहनत से कमाता आया है, इसलिए शमशेर के दिल में महक के बाप के लिए इज्जत कदर और भी बढ़ जाएगी। दूसरी तरफ बाबा साहब, बाबा साहब तो महक को मरवाने की सुपारी दे चुके हैं। बाबा साहब ने अपने बंदे रेडी कर लिए हैं कि जहाँ पर भी महक को देखेंगे बस उड़ा देंगे। अब यहाँ पर बाबा साहब बैठे हुए सोचते हैं, शमशेर तुम्हें कितना समझाया था मैंने, तुम जानते हो कि मैं झुक नहीं सकता, मुझे झुकना नहीं आता, और तुमने भी उस लड़की को ना छोड़ा तो मजबूरन मुझे ये कदम उठाना पड़ रहा है। बस बाबा साहब की ये अना है, ये ज़िद है जो कि सारे घर को तबाह करके रख देगी। महक और शमशेर अपने अपने काम पर जाने के लिए तैयार हैं। शमशेर आगे चल रहा है और महक उसके पीछे है। ऐसे में महक को चक्कर आ जाते हैं तो जल्दी से शमशेर को पकड़ लेती है कि कहीं नीचे ही ना गिर जाऊं। शमशेर भी सीधा होकर जल्दी से महक को संभाल लेता है। फिर शमशेर महक के लाख मना करने के बावजूद भी महक को पहले डॉक्टर पर लेकर जाता है। क्या है इसे चक्कर क्यों आए, मसला क्या है, इसकी तबीयत क्यों ख़राब हुई। जाते ही डॉक्टर इन्हें खुशखबरी सुना देती है, आप दोनों माँ बाप बनने वाले हैं। शमशेर और महक इस टाइम बेहद खुश हैं क्योंकि उनके घर में भी नन्हे मेहमान की आमद होने वाली है। वो जब सोचते हैं कि वो माँ बाप बनने वाले हैं तो एक दूसरे की तरफ देखकर बहुत हंसते हैं, मुस्कुराते हैं। फाइनली इनकी ज़िंदगी में यहाँ पर एक इंटरेस्टिंग टर्न आने वाला है। दूसरी तरफ हम देखें कि शमशेर महक को उसी टाइम पर जब ऑफिस छोड़ने जाता है और छोड़कर वापस अपनी बाइक पर बैठने लगता है, इतने में बाबा साहब के आदमी तो अपनी गन सीधी कर लेते हैं और महक पर निशाना बना देते हैं। शमशेर की नज़र जब उन आदमियों पर पड़ती है तो वो फ़ौरन महक की तरफ दौड़ता है, लेकिन उस टाइम महक को गोली लग चुकी होगी। महक तो ज़मीन पर गिर चुकी होगी, तड़प रही होगी, ज़िंदगी और मौत से लड़ रही होगी। तब शमशेर उसके पास पहुंचेगा, उसे उसका सर अपनी गोद में रखेगा, रोएगा, चिल्लाएगा, चीखेगा, मदद के लिए पुकारेगा। तब महक को हॉस्पिटल तो पहुंचाया जाएगा, लेकिन महक और इनका बच्चा दम तोड़ जाएंगे, वो अब इस दुनिया में नहीं रहे। ये सोचकर तो शमशेर के हवासी बाख्ता हो गए। वो तो चीखेगा, चिल्लाएगा, आसमान सर पर उठा लेगा। जैसा कि ये सीन हम पहले भी एक दफ़ा देख चुके हैं, जब महक की मौत हुई तो, तो शमशेर का क्या हाल था।
सेम वैसा ही हाल अब भी शमशेर का होने वाला है, क्योंकि अब तो महक के साथ उसका बच्चा भी है। अब क्या होगा? इसके बाद शमशेर क्या करेगा? क्या शमशेर बाबा साहब के पास वापस चला जाएगा? शमशेर बाबा साहब के पास जाएगा और उनसे कहेगा, आज मैं आपसे आपकी सबसे कीमती चीज़ छीन लूँगा। आपको एहसास होगा कीमती चीज़ छीन जाने पर कितना तड़पते हैं हम, कितना रोते हैं, कितने खुदगर्ज बाप हैं आप। आपने अपनी खुदगर्जी के लिए मेरी खुशियों का गला घोट दिया। महक के साथ साथ मेरा बच्चा भी इस दुनिया में नहीं रहा। आप जानते हैं मैं बाप बनने वाला था, आपने तो मुझसे मेरी हर खुशी छीन ली। आज मैं आपसे आपकी हर खुशी। शमशेर ऐसी बातें करने के बाद खुद को उनके सामने मार देगा, उनके सामने तड़प तड़प कर दम तोड़ेगा, जिससे उन्हें एहसास होगा कि अपनी सबसे कीमती चीज़ छिन जाने का एहसास क्या होता है। यहाँ पर बाबा साहब भी रोएंगे, आसमान सर पर उठाएंगे, चीखेंगे, चिल्लाएंगे, लेकिन अब तो कोई फ़ायदा नहीं, क्योंकि शमशेर तो इस दुनिया में नहीं रहा। इस तरह बाबा साहब की खुदगर्जी ने, बाबा साहब की अना ने एक हंसता बसता घर ख़राब कर दिया। अब बाबा साहब अपनी खुदगर्जी के साथ इस महल में अकेले रह गए। ड्रामे का टाइटल ही कुछ ऐसा है, Kaisi Teri Khudgharzi. एंड में एहसास होगा बाबा साहब को कि ये खुदगर्जी उन्हें कैसे ले डूबी। ऐसे ही महक को एक्सेप्ट कर लेते, अपनी अना को थोड़ा सा नीचे कर देते तो क्या ही बात थी। लेकिन अब पछताए क्या हो जब चिड़िया चुग गई खेत। फ्रेंड्स, मेरे मुताबिक, मेरी प्रेडिक्शन के मुताबिक ये ड्रामा अब ऐसे आगे चलेगा और इसका एंड ऐसा होगा। आपको क्या लगता है कैसे होगा, मुझे ज़रूर कमेंट्स में बताइएगा। वीडियो अच्छी लगी लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। दुआओं में याद रखिएगा, अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। नई वीडियो तक के लिए अल्लाह हाफिज़।